गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope all are very good. आज हम करेंगे जीके का question number 22, 23 and question number 24। ये जो वो जीके का पार्ट नंबर 8 होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 22 से, जिसमें लिखा है which is largest fresh water lake in the world. तो पूरे वर्ल्ड की बात करें, वर्ल्ड में सबसे बड़ी फ्रेश वाटर जो भी लेक है, जो भी, अ, झील है, वो कौन सी है? तो वो है लेक सुपीरियर। सुपीरियर लेक जो वो सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है। अगर मैं फ्रेश वाटर के बारे में आपको बताऊँ तो फ्रेश वाटर वो वाटर होता है जिसको आप, अ, डायरेक्ट जो वो पी सकते हैं, मतलब कि वो खारा पानी नहीं होता है। जैसे बारिश का पानी को जो वो फ्रेश वाटर बोला जाता है, वो एक फ्रेश वाटर होता है, उसको आप डायरेक्ट पी सकते हैं। अ, वो जो वो एक खारा पानी नहीं होता है, सॉल्ट वाटर नहीं होना चाहिए। देखिए एक होती है फ्रेश वाटर लेक, अ, मतलब कि उसमें जो वो जैसे बारिश का पानी इकट्ठा हो गया तो वो एक फ्रेश वाटर लेक कहलाएगी, ठीक है। एक लेक होती है जैसे, अ, सॉल्ट वाटर। सॉल्ट वाटर मतलब कि खारे पानी की झील होगी, जैसे समुद्रों में बड़े-बड़े, अ, सागरों में जो वो खारे पानी, खारा पानी होता है वहाँ पे, ठीक है, तो वो, अ, सॉल्ट वाटर होता है। एक होती है ग्लेशियर लेक। ग्लेशियर लेक देखिए, ग्लेशियर लेक से ही पता चला है कि ग्लेशियर जब पिघलते हैं तो उसके आसपास जो वो एक लेक बन जाती है। हमारे हिमाचल प्रदेश में कई सारे ग्लेशियर है, तो वहाँ पर जो वो एक बड़ा सिगड़ी नाम का बहुत बड़ा ग्लेशियर है, ग्लेशियर है, तो उसके आसपास जो वो कई सारी झीलें, जैसे वो पिघलेगा तो वहाँ पे जो वो आसपास झीलें बन जाएगी, तो ऐसी झीलों को जो वो ग्लेशियर लेक बोला जाता है। एक होती है जैसे क्रेटर झील, क्रेटर लेक, ठीक है। क्रेटर का मतलब होता है गड्ढा। क्रेटर को जो वो हिंदी में जैसे ज्वालामुखीय, अ, झीलें भी इनको बोलते हैं। जैसे ज्वालामुखी फटते हैं तो वहाँ पे जो वो धरती, अ, नीचे चली जाती है। अगर धरती नीचे चली जाएगी तो वहाँ पे एक गड्ढा बन जाएगा, क्रेटर बन जाएगा। तो ऐसी झीलों को जो वो क्रेटर लेक बोला जाता है। और आपको एक पता है कि एक होती है आर्टिफिशियल लेक। आर्टिफिशियल लेक में जो वो क्या होता है कि आर्टिफिशियल मतलब कि कृत्रिम, कृत्रिम मतलब कि जो इंसानों ने बनाई है। जैसे कि हमारे, अ, हिमाचल प्रदेश में जो वो गोविंद सागर झील एक झील है, वहाँ वो जो वो बहुत बड़ी जो वो एक आर्टिफिशियल लेक है। तो एक क्वेश्चन भी पूछा जाता है, तो गोविंद सागर झील, अ, तो ये जो वो एक आर्टिफिशियल लेक है। अ, देखिए जो, अ, आर्टिफिशियल लेक होती है कैसे बनती है, जैसे, अ, हम लोग जो वो क्या करते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने के लिए जो वो, अ, बड़े-बड़े पावर प्रोजेक्ट होते हैं, मतलब कि वहाँ पे बड़े-बड़े डैम बनाए जाते हैं। अगर बड़े-बड़े डैम बनाएँगे तो वहाँ पे एक जगह से जो वो पानी को रोका जाएगा, अगर पानी को रोका जाएगा तो उसके पीछे जो वो बहुत बड़ी जो वो एक डैम बन जाएगा, तो वो डैम जो वो एक ब-, बड़ी जो वो एक झील के रूप में बन जाती है। एक होती है, अ, ऑक्सबो लेक, ठीक है। ऑक्सबो लेक क्या होती है वो भी आपको मैं बता दूं, जैसे O X, B O W, oxbow lake देखिए कैसे होती है, जैसे मान लो एक नदी जा रही है, ठीक है, मान लो एक नदी जा रही है ऐसे ऐसे, जैसे, अ, स-, अ, सर्प सांप चलता है, स्नेक चलता है, वैसे जो वो, वो, अ, जा रही है। देखिए क्या हुआ कि ऐसे ऐसे वो जा रही है। अ, फिर जो वो क्या हुआ कि ये जो वो मतलब कि ये छोटा सा एरिया जो वो ऐसे कट गया, वो जो वो ऐसे ही इकट्ठी होकर के ऐसे चली गई, मतलब कि ये जो एरिया है वो जो वो इस तरह से जो वो एक झील बन गई।
ये जो वो इस तरह से झील बन गई, मतलब कि वो वो जो नदी थी वो जो वो साइड से निकल गई और, और ये जो एरिया था यहाँ पे जो वो पानी स्टोर हो गया और इस ये जो एक मतलब इस नदी से थोड़ा सा सेपरेट हो गया अलग जैसे। तो ऐसी झीलों को बोलते हैं, मतलब एक झील बन जाएगी फिर उसके बाद, तो ऐसी झीलों को बोलते हैं ऑक्सबो लेक। एक होती है लगून लेक, ठीक है, उसमें क्या होता है कि उसमें जो वो ऐसी नदी जा रही होती है और उसके आसपास जो वो पानी ऐसे स्टोर हो जाता है, मतलब कि थोड़ा सा सेपरेट अलग जैसे हो जाता है सेपरेट, तो वहाँ पे ऐसी झीलों को जो वो लगून लेक बोला जाता है। अगर हम भारत की बात करें तो भारत की जो सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है तो वो है वुलर लेक। तो इसको भी आप याद रखिए, वुलर लेक जो वो सबसे बड़ी भारत की मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, बाकी वर्ल्ड की तो आपको बता दिया। लेक सुपीरियर जो वो वर्ल्ड की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है, ठीक है, वो ये जो लेक सुपीरियर है ये पड़ती है कनाडा और अमेरिका की सीमा पर ये पड़ती है, ठीक है, कनाडा और यूएसए की सीमा पर ये पड़ती है, ठीक है। तो अगर भारत की पूछा जाए, भारत की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक जो कौन सी है, वुलर लेक है, और वुलर लेक को याद रखिए जम्मू कश्मीर में पड़ती है। अगर हम बात करें नॉर्थ ईस्ट की, नॉर्थ ईस्ट का आपको पता होगा, नॉर्थ ईस्ट में जो वो सेवन सिस्टर के नाम से वो जाना जाता है, सेवन सिस्टर, और एक उसका भाई भी होता है, ब्रदर होता है, उसको जो वो सिक्किम बोला जाता है। तो टोटल जो वो यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट में एट जो वो हमारे पास राज्य हैं, एट जो वो स्टेट है, सेवन सिस्टर और एक हो गया सिक्किम जो कि थोड़ा सा अलग जैसा है, तो इसलिए उसको जो वो सेवन सिस्टर का ब्रदर भी बोला जाता है, ठीक है। तो अगर पूछा जाए कि largest fresh water lake in north east India, मतलब कि इन एट में से जो वो कहाँ, मतलब कि कहाँ पर जो वो किस राज्य में जो सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है, तो वो है लोकटक झील, लोकटक झील। तो इसको भी आप याद रखिए, लोकटक झील ये है मणिपुर में, ठीक है, ये जो वो नॉर्थ ईस्ट की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है। अगर मैं बोला जाऊँ, अगर मैं पूछूँ आपसे कि लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक जो वो कौन सी है, लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक जो वो आ, ये जो मैं बात कर रहा हूँ किसकी, मैं बात कर रहा हूँ इंडिया की, ठीक है, तो वो है गोविंद बल्लभ पंत सागर, ठीक है, ये जो वो यूपी और एमपी में पड़ता है, यूपी और एमपी दोनों में पड़ता है। तो हमने बात की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर की, तो इनको भी आप याद रखिए, लेक सुपीरियर जो वो लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है, ये वर्ल्ड की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty three, how many days are there in August. तो अगस्त में जो वो कितने डेज होते हैं, देखिए आपको पता होना चाहिए, जैसे आप जो अपने जो भी आपका हाथ है उसको बंद करिए, तो जैसे आपको ऐसे आप याद रख सकते हैं, ऐसे ऐसे, ठीक है, तो ऐसे जो आप अपनी मुट्ठी को बंद करिए। देखिए सबसे पहले आता है जनवरी, जनवरी जो वो ऊपर वाले हैं वो जो वो थर्टी वन के होंगे, जो जो ऊपर है, ऊपर उठा हुआ है वो जो वो थर्टी वन का होगा, ठीक है, आपने पहले छोटी क्लासेस में ऐसे ही याद किया होगा। तो जनवरी थर्टी वन, फिर जो फरवरी आता है नीचे की तरफ, तो फरवरी आपको पता ही होना चाहिए, वो तो एक स्पेशल हमारे पास जो वो एक मंथ है, क्योंकि उसमें जो वो कई बार ट्वेंटी नाइन जो जो कि फोर साल, चार साल बाद जो वो आता है, जैसे कि लीप ईयर भी बोला जाता है तो चार साल बाद जो वो वहाँ पे ट्वेंटी नाइन डेज़ का होता है, बाकी ट्वेंटी एट का ही होता है। मतलब कि तीन साल ट्वेंटी एट और एक साल जो ट्वेंटी नाइन का होता है। बाकी जनवरी थर्टी वन और फिर फेबररी, फिर आ गया मार्च तो वो ये ऊपर आ रहा है, फिर नीचे आ गया मार्च के बाद क्या आता है अप्रैल तो अप्रैल जो वो थर्टी का होगा, फिर जो वो ऊपर उठा हुआ है तो अप्रैल के बाद क्या आता है मई आता है, तो मई जो वो आजकल भी चला हुआ मई थर्टी वन का होता है, फिर मई के बाद जो वो, जैसे मैं हिंदी में बोलूँ तो जनवरी इकतीस फरवरी टाइम, मार्च इकतीस, अप्रैल तीस, मई इकतीस, जून तीस, जुलाई इकतीस, अगस्त इकतीस, सितंबर तीस, अक्टूबर इकतीस, फिर जो वो नवंबर तीस, दिसंबर इकतीस। तो ठीक है, ऐसे आप इसको याद रख सकते हैं, ठीक है। हाँ, यहाँ पे लास्ट में आपने याद रखना है, जैसे ही आ, जैसे ही जुलाई जो वो थर्टी वन का होता है, जुलाई और अगस्त, ठीक है, जुलाई और अगस्त जो वो यहाँ पर ही आएँगे लास्ट में, मतलब कि जुलाई तक ये खत्म होगा लास्ट में, फिर आपने यहाँ से ही शुरू करना है, मतलब कि जुलाई भी थर्टी वन का होगा और अगस्त भी थर्टी वन का होगा, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे किसका पूछ रहा था, अगस्त पूछ रहा था, तो अगस्त जो वो थर्टी वन डेज का होगा। तो ऐसे आप इनको जो वो याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty four, what is the nineteenth letter of the English alphabet. तो जो नाइनटीन जो भी अल्फ़ाबेट है वो कौन सा है? अ, तो ये तो मैंने आपको पिछले पार्ट में भी बताया था कि नाइनटीन लेटर आपने ये सारे याद रखने हैं। आपको अगर जनरल नॉलेज मतलब कि आप पूछेंगे किसी कि आप मेरे से कोई भी जनरल नॉलेज का क्वेश्चन पूछे तो कुछ भी वो पूछ सकता है। तो एक जनरल नॉलेज है वो आपको पता होना चाहिए। जैसे नाइनटीन लेटर लेटर जो वो हमारा कौन सा है, एस। तो मैंने पिछले वीडियो में भी आपको वो याद बताया था कि आपने एक ट्रिक, खुद एक ट्रिक बनाई है और उससे जो वो आप याद रखिए। जैसे ई जो वो इवनिंग, ई से बनता है इवनिंग, और इवनिंग होती है पाँच बजे से स्टार्ट, तो इवनिंग का जो सिंबल है वो पाँच हो गया, ठीक है। तो ऐसे आप याद रखते हैं। जैसे आई को कैसे याद रखेंगे, जैसे आई जो है वो जैसे बोलते हैं ना I know, ठीक है, I know बोलते हैं, तो आई में देखिए नौ भी है, नो देखिए आई से ही नौ भी बन रहा है और आ, मतलब कि नो से भी मतलब कि नौ हमारा बन रहा है, नौ मतलब नाइन, ठीक है। तो ऐसे आप इसको याद रखते हैं, ठीक है। तो वैसे ही एस का भी याद रखिए, आप एक ट्रिक खुद बनाइए तभी आपको जो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से याद रहेगा, ठीक है। तो नाइनटीन्थ, नाइनटीन्थ जो भी लेटर है हमारा इंग्लिश अल्फ़ाबेट का वो कौन सा है, एस है। ओके, तो आज के लिए इतना काफ़ी है। Okay, thank you and have a nice day.